Hello friends, welcome to Vijaypath Education Palampur. एक बार फिर से मैं आप सबके सामने General Science की क्लास फिफ्थ आप सभी के लिए मैं लेके आया हूँ एनसीईआरटी के ऊपर बेस्ड। आज एक बार फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज को डिस्कस करेंगे। सभी के सभी प्रश्न आपके SSC, BSF, CRPF, AIRFORCE, Army, Indian NAVY और जो भी हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट और हिमाचल गवर्नमेंट के एग्जाम रहते हैं उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहले जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास रहेगा वो है आपके पास what is the composition of the rainbow. Rainbow की रचना किससे होती है? सो, यहाँ पे जो आपके पास क्वेश्चन दिया गया है, मैंने पिछले कल भी आपको बताया था, थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चंस को हम जो हैं वो यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। अभी तक आपकी फर्स्ट फोर क्लासेस जो हैं वो आपको डेली देखने को मिल चुकी हैं। आपकी रेगुलर क्लासेस आपको मिलती हैं इवनिंग के टाइम। सो जो इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा वो है आपका option number three, reflection and refraction of sunlight by drop water droplets. अब इंद्रधनुष की रचना जो है वो कैसे होती है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता। जैसे कि ये हमारे क्लाउड हैं, बादल हैं, इनसे जो है वो बारिश होती है, तो कुछ बारिश की बूंदें जो है वो हमारे एटमॉस्फेयर में जो है वो यहाँ पे स्टेबल हो जाती हैं। जो बिल्कुल छोटी-छोटी बूंदें हैं वो हमारे एटमॉस्फेयर में स्टेबल हो जाती हैं। ये हमारा सन रहता है, सन से जो रेज निकलती हैं, तो ये रेज जो हैं जब इन ड्रॉप्स के ऊपर गिरती हैं तो ड्रॉप्स से जो है वो सेवन कलर बाहर निकलते हैं। अब ये ड्रॉप्स जो है वो एज अ प्रिज्म की तरह बिहेव करती है। अब आपने देखा होगा प्रिज्म जो है वो कुछ इस टाइप का होता है, यहाँ से वाइट लाइट आती है तो यहाँ से सेवन कलर जो है वो यहाँ से निकलते हैं। ये आपने देखा होगा सेवन कलर जो है वो यहाँ से निकलते हैं। तो ये जो वाटर ड्रॉप्स हैं, जितनी भी यहाँ पे आप वाटर ड्रॉप्स देख रहे हैं, ये सभी की सभी जो हैं वो एज अ प्रिज्म की तरह बिहेव करती हैं और ये सारी की सारी बूंदें एक रेनबो का निर्माण करती हैं। और ये किस कंपोजिशन की वजह से होता है तो वो आपका रहता है रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। अगर टी आई आर आपके ऑप्शन में रहता है तो उसको भी प्रेफरेंस दी जाती है, लेकिन refraction and refraction is the right answer. तो यहाँ पे जो रेनबो है उसका जो राइट कंपोजिशन आपका रहता है कलर्स का, वो है आपका VIBGYOR, B I B G by O R. ये इसका जो है वो कलर्स का पैटर्न जो है वो आपका रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Red light is used in traffic signal because, तो लाल रंग जो है उसका ट्रैफिक सिग्नल में इस्तेमाल क्यों किया जाता है ये आपको बताना है। अब अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको एक विबग्योर का पैटर्न बताया था इंद्रधनुष का, ये आपका इंद्रधनुष का पैटर्न है जिसमें पहले कलर जो है वो हमारा वॉयलेट आता है और सबसे लास्ट में हमारे पास आता है रेड। यहाँ पे वॉयलेट सबसे पहला कलर है और रेड जो है वो सबसे लास्ट कलर है। अब आपको पता है कि जो वेवलेंथ है और फ्रीक्वेंसी है वो एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। मतलब अगर वेवलेंथ ज़्यादा होगी तो फ्रीक्वेंसी कम होगी, अगर वेवलेंथ कम होगी तो हमारी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी। इसका मतलब है अगर वॉयलेट की वेवलेंथ ज़्यादा है तो रेड की फ्रीक्वेंसी सबसे कम होगी, अपोजिट में ये चलता है, ठीक है। बट अब एक्चुअल में रेड की जो है वो वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है और इसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है। तो अगर रेड की वेवलेंथ ज़्यादा है तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी सबसे कम है, तो फ्रीक्वेंसी किसकी ज़्यादा हुई, वॉयलेट की ज़्यादा हुई। अब रेड कलर की वेवलेंथ जो है वो सबसे हाईएस्ट होने के कारण ये सबसे कम रिफ्लेक्ट होता है। लाल रंग जो है वो सबसे कम रिफ्लेक्ट होता है, इसलिए ये कहीं भी किसी दिशा में ज़्यादा फैलता नहीं है और डायरेक्ट हमें काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस से भी हमें दिख जाता है। इसलिए रेड कलर जो है वो हमारा ट्रैफिक सिग्नल या डेंजरस सिग्नल में जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, What frequency is the still frequency? Still frequency कौन सी फ्रीक्वेंसी आपकी रहती है? तो ऑप्शन दिए गए हैं below which the light stream is constant, जहां पे जो है वो लाइट स्ट्रीम जो है एक प्रकाश की धारा जो है वो एक कांस्टेंट वे में रहती है, स्थिर रहती है। जहां पे below which no light emission is possible, जहां पे कोई भी लाइट एमिशन पॉसिबल नहीं होता है उसे हम स्टिल फ्रीक्वेंसी कहते हैं। या फिर जो हमारी वोल्टेज के साथ साथ जो है वो इंक्रीज करती है, या फिर वो वोल्टेज के साथ डिक्रीज करती है। सो यहाँ पे स्टिल फ्रीक्वेंसी जो है वो हम उसको कहते हैं जहाँ पे कोई भी लाइट एमिशन जो है वो पॉसिबल नहीं है। एक ऐसी फ्रीक्वेंसी, अब मान के चलते हैं मैंने फ्रीक्वेंसी यहाँ पे लिख ली 50 हर्ट्ज, यहाँ पे एक ऐसी फ्रीक्वेंसी, ये सिर्फ मैं आपको एग्जांपल के लिए यहाँ पे समझा रहा हूँ, एक ऐसी फ्रीक्वेंसी इस फ्रीक्वेंसी के नीचे जैसे कि 48 हर्ट्ज है तो उस वैल्यू के ऊपर जो है वो हमारी लाइट एमिशन जो है वो पॉसिबल नहीं हो पाएगी। तो एक ऐसी फ्रीक्वेंसी जिसके बिलो कोई भी लाइट एमिशन पॉसिबल नहीं हो पाती है तो उसको क्या कहा जाता है, स्टिल फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, There is the closed point for a person with long vision. यहाँ पे बोला गया है कि दीर्घ दृष्टि वाले व्यक्ति के लिए निकट बिंदु होता है। बेसिकली आपको पता है कि क्लियर किसी चीज वस्तु को देखने के लिए मिनिमम डिस्टेंस जो है साइंस के अकॉर्डिंग वो 25 सेंटीमीटर माना जाता है, लेकिन ये नॉर्मल पर्सन के लिए। यहाँ पे बोला गया है दीर्घ दृष्टि जिसको जो है वो लॉन्ग विजन की प्रॉब्लम है, यहाँ पे बोला गया है, तो उसके लिए जो निकट बिंदु रहता है, सबसे क्लोज पॉइंट जो रहता है वो 25 सेंटीमीटर से अधिक रहता है। तो ऑप्शन फोर्थ जो है वो आपका राइट आंसर रहेगा। यहाँ पे जो आपकी आई से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है, जब आई डोनेट की जाती है तो हम उसका जो है वो कौन सा भाग डोनेट किया करते हैं, तो उसका जो है वो कॉर्निया जो है वो डोनेट किया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है आपके पास, for what reason does the sea mussel appear golden? समुद्र की सिप्पी जो है वो किस कारण से सुनहरी दिखाई देती है? आप सभी ने सिप्पी को देखा होगा, जैसे कि पूजा के लिए उपयोग किए जाने वाला जो शंख है, जिससे जो ध्वनि निकाली जाती है, शंख ध्वनि निकाली जाती है, तो वो भी क्या है, एक सिप्पी का ही एक पार्ट है। तो वो जो हमारी एक टाइप की जो मछलियाँ हमारी समुद्र में रहती हैं, उनका जो बाहर का जो जो उनकी परत होती है, वहीं से जो सिप्पी है, जिसको हम एक टाइप से कोडी भी बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में, तो वहाँ से जो है वो सिप्पी निकाली जाती है, जो ज़्यादा बड़ी होती हैं वहाँ से उनसे जो है वो सुनहरे शंख निकाले जाते हैं। तो वो एक टाइप से कीड़े का ही एक बना हुआ रूप है। तो वो किस कारण से सुनहरी दिखाई देती है, किस कारण से वो चमकती है, तो उसके चमकने का कारण जो है वो आपका रहता है डिफ्रैक्शन। ऑप्शन थर्ड डिफ्रैक्शन जो है, विवर्तन जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास यहाँ पे, Which of the following is more suitable for the objective type examination? वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा के लिए कौन सा अधिक उपयुक्त है? अच्छा, यहाँ पे जो है वो आपके पास बात की गई है कि जब भी हम वस्तुनिष्ठ एग्जामिनेशन की बात करते हैं, मतलब कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की हम बात करते हैं, जहां पे ऑब्जेक्टिव टाइप का मतलब है जहां पे आपके पास क्या दिया जाता है, ऑप्शन दिए जाते हैं। तो इनके ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सी रिकॉग्नाइजेशन को, कौन सी फीचर को हमें जो है उपयोग करना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहला बोला गया है ऑप्टिकल टेक्स्ट रिकॉग्निशन, उसके बाद है optical mark reading and recognition, उसके बाद मैग्नेटिक इंक है, उसके बाद है आपके, आपके पास ऑप्टिकल करेक्टर। तो यहाँ पे OCR जो है उसका हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। मैग्नेटिक इंक करेक्टर का जो है वो आपका चेक्स में इस्तेमाल किया जाता है। चेक्स जो हमारे बैंकों में लगाए जाते हैं वहाँ पे M I C R magnetic ink character reader या रिकॉग्नाइजेशन का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्टिकल टेक्स्ट का हम उपयोग जो है वो बार कोड, जैसे हमारे जो बार कोड हमारे रहते हैं या हमारे क्यू आर कोड रहते हैं, स्कैनिंग पर्पस से जो हम उसको उपयोग करते हैं। आपने देखा होगा जो आपकी ओ एम आर शीट रहती है, यहाँ पे साइड में जो है वो आ, कुछ इस टाइप की लाइनें जो हैं वो लगाई जाती हैं। ये बिस्किट के पैकेट के पीछे भी आपने देखा होगा। तो वो हमारा टेक्स्ट रिकॉग्नाइजेशन ये अनदर वे में चलता है। और जो हमारा ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन है उसके लिए हम उपयोग करते हैं optical mark reader and recognition. तो सेकंड ऑप्शन जो है वो आपका यहाँ पे सही रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास, अगला प्रश्न है आपके पास यहाँ पे, to remove the flash light in motor car, motor कारों में हेडलाइट की चोंद को हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? अच्छा, यहाँ पे इंग्लिश में थोड़ी सी जो है वो मिस्टेक है। यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है वो ये है कि जो मोटर कारों की हेडलाइटें होती हैं वहाँ पे जो है वो उनकी लाइटों को ज़्यादा बढ़ाने के लिए, मतलब कि फैलाने के लिए। अब आपने देखा होगा जैसे कि टॉर्च है वो डायरेक्ट एक स्ट्रेट लाइन में जाती है, लेकिन जो गाड़ी की जो हमारी लाइट है वो अगर लाइट ये है तो वो पूरे के पूरे एरिया को क्या करेगी, ये जैसे कि सड़क है तो ये पूरी सड़क को क्या करती है, कवर करती है। जैसे कि आपके पास क्या है, रोड है, तो ये पूरे के पूरे रोड को क्या करती है, कवर करती है। तो यहाँ पे आपके पास बोला गया है कि किस टाइप के आप मिरर जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं, कौन सा फिनोमिना आप यूज़ करते हैं, पोलराइड इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी थिन लेयर हो सकती है, या फिल्टर उसमें उपयोग कर सकते हैं, या फिर प्रिज्म ऑफ ग्लास यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं प्रिज्म वाले ग्लास तो हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि लाइट जो है वो उसमें मल्टीपल ब्रांचेस में टूट जाएगी। फिल्टर का इस्तेमाल जो है वो पेट्रोल के लिए, एयर के लिए, इन चीज़ों के लिए किया जाता है। लाइट के लिए, उसके डस्ट पार्टिकल के लिए हम उसके फिल्टर का उपयोग नहीं करेंगे। थिन लेयर से जो है वो लाइट ज़्यादा दूर तक जाएगी, रुकेगी नहीं, लेकिन वो फैलेगी नहीं, इसलिए उसका उपयोग किसके लिए किया जाता है, पोलराइड का उपयोग जो है वो उसके लिए किया जाता है। तो ऑप्शन फर्स्ट जो है वो आपका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास, on the lunar surface an observer will see the sky during the day. यहाँ पर आ, बात की गई है चंद्र सतह पर एक प्रेक्षक को दिन के समय आकाश कैसा दिखाई देगा। तो ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है। Army के एग्जाम में अधिकतर इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन थोड़ी सी लैंग्वेज में उन्होंने चेंज किया होता है। उन्होंने लिखा होता है कि जब अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी को अंतरिक्ष से देखता है तो उसको पृथ्वी कैसी दिखाई देती है। तो आंसर जो है वो आपका रहेगा काला। काला रंग उसको दिखाई देता है। इसका रीज़न ये है क्योंकि हमारी धरती में एटमॉस्फेयर है, लेकिन धरती के बाहर जो है वो कोई भी वायुमंडल नहीं है, इसलिए वहाँ पे जो कलर है वो स्कैटर नहीं हो पाता, इसलिए हमें कौन सा कलर दिखता है, काला रंग वहाँ पे दिखता है। अगला प्रश्न है आपके पास, ग्रहण जो है वो किस प्रकाशीय परिघटना के कारण लगते हैं? आप सभी ने सुना होगा कि जो हमारे ग्रहण होते हैं, सूर्य ग्रहण है, हमारा चंद्र ग्रहण है, तो यहाँ पे ये जो ग्रहण लग जाते हैं ये कौन से फिनोमिना के ऊपर जो है वो डिपेंड करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूँ यहाँ पे सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की, इनका भी यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो बन जाता है, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण। तो यहाँ पे आपको एक ट्रिक ध्यान में रखनी है। क्वेश्चन आपका ये बनता है कि जब चंद्र ग्रहण होता है तो कौन सी चीज़ सूर्य और पृथ्वी के बीच आती है या सूर्य और चाँद के बीच आती है। इस टाइप से आपका क्वेश्चन बनता है कि सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आता है तो सूर्य ग्रहण होता है या चंद्र ग्रहण होता है। तो कई बार यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाती है। तो आपको ध्यान में रखना है कि सूर्य और चंद्रमा के ग्रहण में आप सभी को पता है कि सूर्य जो है वो हमारे सोलर सिस्टम में क्या है, स्टेबल है, वो अपनी जगह पे स्थिर है। ये तो आपको यहाँ पे पता चल गया, ये आपको यहाँ पे पता चल गया। अब आपको ट्रिक क्या ध्यान में रखनी है, या तो हमारा पृथ्वी बीच में आएगी या तो फिर हमारा चंद्रमा बीच में आएगा। लेकिन हम चंद्र से याद रखेंगे चंद्रमा कब निकलता है, तो चंद्रमा निकलता है शाम के समय। तो मैंने लिख लिया शाम, एस ए एम, शाम मैंने लिख लिया। चंद्रमा कब निकलता है, शाम के समय निकलता है। तो एस से सूर्य, ए से अर्थ, वैसे ई से उसकी स्पेलिंग होती है लेकिन ए से उसको हम बोल सकते हैं बुक ऐप के अकॉर्डिंग, ए से अर्थ और एम से मून। इसका मतलब है मून आपका यहाँ पे रहेगा और बीच में क्या आ जाएगी आपकी अर्थ आ जाएगी। तो जब शाम के समय, शाम के समय कौन आता है, चंद्र आता है। जब चंद्र ग्रहण है तो पृथ्वी बीच में होती है, और जब सूर्य ग्रहण है तो बिल्कुल इससे अपोजिट, सूर्य अपनी जगह पे रहेगा, चंद्रमा को आप पहले पहुँचा दें और अर्थ को क्या करें आप बाद में लिख दें। तो जब सूर्य ग्रहण होता है तो चंद्रमा बीच में आ जाता है और पृथ्वी दूसरी तरफ चली जाती है। तो यहाँ पे ग्रहण किस कारण होते हैं बेसिकली, तो डिफ्रैक्शन के पैटर्न के अकॉर्डिंग जो है वो ग्रहण हमेशा लगता है। ऑप्शन फोर्थ आपका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, जल्दी से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करें और आंसर आप बताएँ क्या इसका आंसर रहेगा। क्वेश्चन दिया गया है, if the mass and the velocity of the substance are double from their result the kinetic energy will be. यहाँ पे आपसे बोला गया है, यहाँ पे आ, बात की जा रही है आपसे कि जब मास और वेलोसिटी को डबल किया जाता है तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाती है। इस टाइप का क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किया था। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम बी स्क्वायर। अब यहाँ पे वन बाई टू हमारा एज इट इज रहेगा। मास को मैंने डबल कर दिया तो यहाँ पे टू आ गया, और वेलोसिटी को भी कितना कर दिया, डबल कर दिया, तो यहाँ पे भी क्या आ गया, टू आ गया।
यहाँ पे वेलोसिटी को भी क्या कर दिया मैंने, डबल कर दिया। सो यहाँ पे तो आपसे पूछा गया है तो गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी। आंसर आप ये सभी यहाँ पे सॉल्व करें। क्या इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा? यदि पदार्थ के द्रव्यमान और वेग दोनों को उनके परिणाम से दुगुना कर दिया जाता है तो गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी? ये बात आपसे यहाँ पे बोली गई है कि अगर जो आपका रिजल्ट रहता है पदार्थ के द्रव्यमान और वेग का, यदि उनको उनके परिणाम से दुगुना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा कितनी रहेगी? ये आपसे यहाँ पे क्वेश्चन है। हाफ एम बी स्क्वायर का यहाँ पे आप फॉर्मूला जो है वो अप्लाई करेंगे। मास को आपने जो है वो <clears throat> यहाँ पे डबल करना है। सबसे पहले मास को जो है वो एक सिंगल की फॉर्म में यहाँ पे अप्लाई करके देखते हैं। वन बाई टू आपका रहेगा। उसके बाद मास आपने पहले वन लिया और वेलोसिटी भी आपने वन ली, तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, वन बाय टू आपके पास यहाँ पे रिजल्ट आ गया। तो इसका जो है वो आपने अब डबल करना है, आपने रिजल्ट का जो है वो डबल करना है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। तो ये जो हमारे पास क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, हाफ एम बी स्क्वायर का हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे। यहाँ पे one by two into two into two का स्क्वायर जब हम करेंगे तो दो से दो हमारा कैंसिल आउट होगा और दो का स्क्वायर हमने किया तो हमारे पास फोर क्या आ जाएगी, काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। लेकिन अब यहाँ पे हम इसको एक बार स्टार्टिंग से करेंगे। यहाँ पे हमने मास और वेलोसिटी की वैल्यू को कितना लिया है, टू लिया है। मास और वेलोसिटी हमने टू लिया है। जब मैं मास और वेलोसिटी की वैल्यू को अगर मैं वन वन लेता हूँ तो मेरे पास काइनेटिक एनर्जी कितनी आएगी, फॉर्मूला लगाएंगे, हाफ मास है वन और वेलोसिटी है वन का स्क्वायर, तो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी आएगी वन बाय टू। तो अब आप ये देख सकते हैं कि पहले मेरे पास जो, जब मैंने मास वन लिया था तो मेरे पास काइनेटिक एनर्जी आई थी वन बाय टू, और जब मैंने मास इसका डबल कर दिया तो काइनेटिक एनर्जी मेरे पास कितनी आ गई, फोर आ गई। तो ये पहले की काइनेटिक एनर्जी है और ये बाद की काइनेटिक एनर्जी है। तो ये वन बाय टू जो है वो इसके कितना गुणा करने पे बनेगा, तो वन बाय टू को मैं किससे मल्टीप्लाई करूं कि मेरे पास काइनेटिक एनर्जी कितनी बन जाए, चार बन जाए। तो मेरे को किससे गुणा करना पड़ेगा, आठ से गुणा करना पड़ेगा। इसका मतलब जो काइनेटिक एनर्जी है वो कितनी गुनी हो जाएगी, उसके आठ गुना हो जाएगी।
तो आठ गुना एट टाइम्स जो है वो इसका जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। अगला प्रश्न है आपके सामने, the following particle are moving with the same kinetic energy, who has most momentum among them. निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, इनमें से सबसे अधिक संवेग कितना होगा? सबसे अधिक मोमेंटम जो है वो आपसे पूछा गया है किसका होगा, इलेक्ट्रॉन का, पार्टिकल्स का, न्यूट्रॉन्स का या फिर प्रोटॉन का। तो <clears throat> कौन से ऐसे पार्टिकल्स हैं जो सेम काइनेटिक एनर्जी के साथ हमारे क्या करते हैं, मूव करते हैं और उनका मोमेंटम जो है वो कैसा रहेगा, सबसे अधिक रहेगा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है हमारा पार्टिकल। इसमें हमारे मल्टीपल पार्टिकल हमारे रहते हैं, जैसे electron, proton, neutron, photon, meson, boson, ये सभी जो हैं वो इसी आ, का एक ग्रुप यहाँ पे बनाते हैं। तो हम किसी एक को जो है वो यहाँ पे प्रेफर नहीं कर सकते। तो ऑप्शन सेकंड जो है वो पार्टिकल हमारा राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास, साइकिल के पहिए में प्रयुक्त दरें बढ़ाती हैं तो उसका क्या होता है? जो आ, उसका रेट जो है वो बढ़ता है साइकिल के पहिए का, तो वो किसके कारण बढ़ता है? तो इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जड़त्व जो है वो उसको क्या करता है, उसकी रेट को क्या करता है, उसके पहिए के रेट को जो है वो क्या करता है, बढ़ाता है। अगला प्रश्न है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर थर्टीन ये रहेगा, the energy stored in the spring of the clock is. तो ये क्वेश्चन मैंने आपकी पिछली क्लास में जो है वो आ, किया था कि जो घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा होती है, जो चाबी वाली घड़ी थी, शायद क्लास नंबर टू में हमने डिस्कस किया था ये। तो जो चाबी वाली घड़ी है वो बेसिकली किसको स्टोर करती है, तो वो पोटेंशियल एनर्जी को स्टोर करती है। स्थितिज ऊर्जा जो है वो इसका सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास, आपको चूज करना है स्केलर क्वांटिटी ऐसी कौन सी है इसमें से। तो एनर्जी जो है उसकी कोई भी डायरेक्शन नहीं होती है, तो स्केलर क्वांटिटी एक ऐसी क्वांटिटीज हैं जिनका सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है, तो एनर्जी का अपना सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, कोई डायरेक्शन नहीं होती है। तो ऑप्शन फोर्थ हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, which of the following criteria is used a metal as a driving material. कौन सी चीज जो है वो uh, uh, कौन सी ऐसी मेटल, किस धातु को चालक सामग्री के रूप में उपयोग करने कौन सी कसौटी जो है वो अपनाई जाती है। जो हमारा ड्राइविंग मटेरियल है तो उसके लिए बेसिकली कौन सी चीज़ जो है वो अप्लाई की जाती है, जो धातु जो की सामग्री जो बनाई जाती है उसमें ड्राइविंग के लिए, तो कौन सी चीज़ हम उपयोग करते हैं। तो राइट आंसर आपका रहेगा स्पेसिफिक हीट। तो ऑप्शन थर्ड जो है, जो भी मटेरियल हम ड्राइविंग के लिए यूज़ करते हैं उन सभी मटेरियल की एक अपनी स्पेसिफिक हीट रहती है, इसलिए हम उसका उपयोग करते हैं। सो ऑप्शन थर्ड हमारा इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है आप सभी के पास, what will change in the ice.
And water kept in the bowl at exactly zero Celsius. शून्य डिग्री जो हमारा सेल्सियस है, कटोरे में रखे बर्फ और पानी में क्या परिवर्तन आएगा, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। तो सबसे पहले मैंने पिछले कल भी आपसे बात की थी यहाँ पे कि <clears throat> ये क्वेश्चन आपका ऐसा है जो आपको, जैसे आपने गेस कर लिया कि ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा आएगा, लेकिन आपको थोड़ी देर, अगर आपका आंसर सही है तब तो ठीक है, तब वेल एंड गुड, लेकिन अगर आपका आंसर गलत आता है तो थोड़ी देर के बाद आपको ध्यान आएगा कि ओह ये क्वेश्चन मैंने ध्यान से क्यों नहीं पढ़ा, इसका राइट आंसर आपको पता था। तो यहाँ पे बात की गई है कि कटोरे में जो है <clears throat> वो क्या रखा गया है, कटोरे में क्या रखा गया है, एक में जो है वो पानी रखा गया है, एच टू ओ रखा गया है, लेकिन वो लिक्विड फॉर्म में है, ये यहाँ पे जो है वो आपसे बोला गया है। अब क्वेश्चन की आप सेंस को समझना, एक में पानी रखा गया है, दूसरे कटोरे में जो है वो क्या रखी गई है, आइस रखी गई है, बर्फ रखी गई है। बेसिकली ये भी पानी, ये आप सभी को पता है, पानी की तीन फॉर्म रहती हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस में। अब यहाँ पे कंडीशन लगाई गई है जीरो डिग्री सेल्सियस। तो क्वेश्चन को आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे कि जब जीरो डिग्री सेल्सियस है तो आइस तो आइस रहेगी, लेकिन ये जो आपको क्वेश्चन में पानी दिया गया है ये जीरो डिग्री सेल्सियस पे भी क्या हो जाएगी, ये तो बर्फ ही जम जाएगा। क्वेश्चन में ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। तो यहाँ से आपका आंसर क्या बनेगा, कोई भी चेंज नहीं आएगा, क्योंकि पहले भी टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस था, अब भी टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस, तो बर्फ तो क्या रहेगा, बर्फ ही रहेगा, तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। तो ऑप्शन फोर्थ हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, थर्मामीटर में जो है वो बेसिकली पारे का उपयोग किया जाता है, तो ऐसा किस लिए उपयोग किया जाता है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। हाई उसका लिक्विड होता है, हाई डेंसिटी है, हाई कंडक्टिविटी है, या फिर हाई स्पेसिफिक हीट है। बेसिकली यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं वो कुछ अलग लेवल के ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन मैं आपको एक सिंपल सा फिनोमिना बताता हूँ। थर्मामीटर में पारे का उपयोग करने का मेन रीजन जो है वो हीट के साथ क्या करता है, कंडक्ट करता है। जरा सी अगर उसको हीट मिल जाती है तो वो क्या कर जाता है, फैल जाता है। ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा, एक्सपेंड कर जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा जो आपके पास थर्मामीटर रहता है, जो हमारे पास, जैसे हम घरों में बुखार चेक करते हैं कि 100 डिग्री जो है वो बुखार है, या 104 डिग्री बुखार हो गया, या 108 डिग्री बुखार है। पहली बात ये, जब भी हम बुखार चेक करते हैं तो आपको ध्यान में रखना है वो हमारी फ़ारेनहाइट की स्केल होती है। जैसे मैं बोलता हूँ कि किसी को 104 डिग्री बुखार है तो वो 104 डिग्री सेल्सियस नहीं है, ध्यान में रखना है वो 104 फ़ारेनहाइट का बुखार है। हमारा जो नॉर्मल टेम्परेचर रहता है वो 37 डिग्री सेल्सियस है, और जो हम घरों में जो थर्मामीटर का उपयोग करते हैं अपने टेम्परेचर को चेक करने के लिए, वो फ़ारेनहाइट स्केल के ऊपर बनाया जाता है।
अब यहाँ पे हमने जब बुखार चेक किया तो ये जो हमारा इसमें इसके अंदर जो एक लिक्विड जो है वो यहाँ पे है। जैसे ही हमने इसको मुंह में डाला ये हीट करेगा हमारा, अगर बॉडी हमारी गर्म है ये हीट प्रोड्यूस करेगी और इस हीट की वजह से ये क्या कर जाएगा, ये फैल जाएगा, तो इसका लेवल जो है वो यहाँ तक चला जाएगा। तो हम क्या पता कर सकते हैं कि हमें बुखार है या नहीं है। तो बेसिकली हीट को क्या करता है, कंडक्ट करता है, कंडक्टिविटी इसकी हाई होती है और उसी कंडक्टिविटी की वजह से थर्मामीटर में जो पारा होता है वो एक्सपेंड करता है, फैलता है और उसी की वजह से हमें बुखार का पता चलता है। अगला प्रश्न है आपके पास, water is used in water bag because. अब आपने देखा होगा कि जो हमारे वाटर बैग्स हमारे रहते हैं, जो आ, पानी की <clears throat> गरम थैली जिसको हम बोलते हैं, आ, सर्दी के टाइम में जो है वो हम उसका उपयोग करते हैं, आ, तो उसमें पानी का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है? जो वाटर बैग्स हैं उसमें पानी का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है? क्योंकि पानी की जो है वो स्पेसिफिक हीट काफ़ी ज़्यादा होती है। जब उसको एक बंद कंटेनर में रखा जाता है तो वो इतना जल्दी जो है वो ठंडा नहीं होता है, उसकी स्पेसिफिक हीट जो है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, इसलिए ऑप्शन वन इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास, शरीर की कैलोरी आवश्यकता गर्मी की अपेक्षा सर्दियों में बढ़ जाती है क्योंकि अधिक कैलोरी आवश्यक रहती है, तो क्यों? ये इसका आपको आंसर बताना है। जो कैलोरीज हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है, कैलोरीज हम जिसको बोलते हैं, तो वो हमें क्यों ज़रूरी है? आपने देखा होगा जब एक बिस्किट का पैकेट आप लेते हैं तो उसके पीछे लिखा जाता है फैट, कैलोरीज, प्रोटीन, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट, उसमें लिखा जाता है जैसे 0.01% कैलोरीज हैं, उसमें 11.2% ऐसा प्रोटीन है, 12.3% उसका कार्बोहाइड्रेट है, 1.25%, ये ऐसी कुछ वैल्यूज़ वहाँ पे दी जाती हैं। तो बेसिकली कैलोरीज जो है वो क्या है? कैलोरीज एक एनर्जी का यूनिट है जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करवाती है ताकि हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो क्या रहे, मेंटेन रहे। तो कैलोरीज जो है वो बेसिकली हमारी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए उपयोग की जाती है। तो इसका थर्ड जो है वो राइट आंसर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन है आज की इस क्लास का। तो एडवांस लेवल के क्वेश्चन हमारे चले हैं, आज आपकी क्लास फिफ्थ यहाँ पे रहेगी। वीडियो को लाइक आपको ज़रूर करना है, क्वेश्चन अगर आपको अच्छे लग रहे हैं। इसके बाद हम इससे भी अच्छे लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। रेफ्रिजरेटर का उपयोग क्यों किया जाता है फूड को बचाने के लिए? आपने देखा होगा आजकल हर घर में जो है वो फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर है। उसका बेसिकली काम क्या है? वो जो फूड है उसको लंबे टाइम तक बचाने में हेल्प करता है। तो <clears throat> वो बेसिकली ठंड के कारण जो है उसका टेम्परेचर ठंडा है, इसीलिए वो जो है वो खाने को कुछ टाइम तक बचा सकता है। अगर वहाँ पे अगर हम कोई आ, चावल जो है, जैसे आपने आज दाल बनाई है, अगर आप उसको फ्रिज में रख देते हैं तो वो लगभग एक से दो दिन तक क्या करेगी, वो कंटिन्यू हम उसका यूज़ कर सकते हैं। वैसे वैसे ही जो हम सब्जी बाज़ार से लेके आते हैं उसको डायरेक्ट फ्रिज में हम डाल देते हैं तो तीन से चार दिन तक क्या होती है, चलती है। लेकिन अगर हम उसको तीन या चार दिन बाहर ही रखें एज़ कंपेयर टू फ्रिज, तो बाहर वाली सब्जी जो है उसमें कुछ ज़्यादा चेंज या वो ख़राब या सड़ने की कगार पे आ जाएगी। तो रेफ्रिजरेटर का मेन काम क्या है कि वो <clears throat> लो टेम्परेचर पे जो है वो उसके जीवाणु या जो बैक्टीरिया है उनको वो एक्टिवेट नहीं होने देती है, इनएक्टिवेट ही रखती है। लो टेम्परेचर के ऊपर इनकी चेन जो है वो उतनी बनना पॉसिबल नहीं हो पाती है, इसलिए फ्रिज में जो है वो आ, हम खाद्य पदार्थों को जो है वो थोड़ा सा बचा सकते हैं उनको ख़राब होने से। तो ये आज के हमने General Science की क्लास में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर ज़रूर फॉलो करें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। कल एक बार फिर से मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक जय हिंद, जय भारत।